मैं हूँ साक्षी और आप देख रहे हैं Todez, जहाँ होता है एंटरटेनमेंट की दुनिया से डायरेक्ट कनेक्शन। अजय को गंभीर अभिनेता के रूप में जाना जाता है। अजय ने अपने फिल्मी करियर में तरह तरह के किरदार निभाए हैं, जैसे कि अजय एक्शन फिल्मों में दुश्मनों को पीटते हैं और रोमांटिक फिल्मों में प्रेमिका से प्यार भी जताते हैं। लेकिन अब यशराज फिल्म्स में अहान पांडे को एक सुपर हीरो फ्रेंचाइजी में साइन किया है, जिसमें AjayDevgn एक विरोधी का किरदार निभाते नजर आएंगे। एक रिपोर्ट्स के अनुसार यह फिल्म एक बड़े प्रोडक्शन हाउस के साथ होगी, जिसके साथ अजय ने पहले कभी काम नहीं किया है। यह YRF के साथ AjayDevgn का पहला प्रोजेक्ट होगा और फिल्म नवोदित निर्देशक शिव रवैल द्वारा निर्देशित की जाएगी। यशराज फिल्म्स की यह सुपर हीरो ड्रामा एक बड़े बजट की ग्रैंड फिल्म है। आदित्य चोपड़ा को अहान की प्रतिभा पर पूरा भरोसा है और उन्हें यकीन है कि वह उसके साथ न्याय करेंगे। और इस फिल्म की सबसे बड़ी बात है कि इस फिल्म में अजय की मौजूदगी इस फिल्म में स्टार पावर लेकर आएगी और फिल्मों को लोकप्रिय बनाएगी। इस फिल्म में उनके साथ लीड रोल में ऐश्वर्या राय की एंट्री हो सकती है, लेकिन यह पहली बार नहीं है जिसमें पहले AjayDevgn ऐसे किरदार में नजर आने वाले हैं। उन्होंने इससे पहले कई फिल्मों में नकारात्मक किरदार निभाए हैं, जैसे राम गोपाल वर्मा द्वारा निर्देशित फिल्म कंपनी अंडरवर्ल्ड और अपराधियों के ऊपर आधारित है। अनीस बज्मी द्वारा निर्देशित फिल्म दीवानगी पागल प्रेमी के ऊपर आधारित है। सोहम शाह द्वारा निर्देशित फिल्म काल जंगल और जॉन मैथ्यू मथान द्वारा निर्देशित फिल्म शिखर बिजनेस और धोखे के ऊपर आधारित है। और अंत में राजकुमार संतोषी के निर्देशन में बनी फिल्म खाकी को हम कैसे भूल सकते हैं। इन सभी फिल्म में उन्होंने खलनायक का ज़बरदस्त रोल किया था। ऐसा लग रहा था कि मानो वो सचमुच के विलन हों, लेकिन इन सभी फिल्म के बाद से उन्होंने इस तरह के नकारात्मक भूमिका नहीं की है। बात करें AjayDevgn की आने वाली फिल्म जिसमें Bhuj the pride of India है, जो जल्द ही रिलीज़ होने वाली है। Thank you so much. Keep watching for more entertainment news and update.